नमस्कार स्वराज एक्स्पेस में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ कविता पांडे बुलेटिन के शुरवात करेंगे जहां लोग सभा चुनाव के मद्दे नजर कॉंग्रस ने मद्द प्रदेश की तीन और सीटों पर अपने उमिद्वारों के नाम का अलान कर दिया है इस लिस्ट में प्रदेश की व्याइपी सीटे गुना और विदिशा भी शामिल है लोग सभा में प्रदेश की 29 में से 28 सीटों पर चुनाव लड़ा ही कॉंग्रस के अब तक 25 प्रत्याशी डिक्लेर कर चुकी है देखिए रिपोर्ट मध्यप्रदेश में कॉंग्रस प्रत्याशीयों की तीसरी सूची तीसरी सूची में वि आईपी सीटों पर हुआ प्रत्याशीयों का एहलान इन सीटों पर अभी सस्पेंस बरकरार शिर के सामने भानू पेश करेंगे चुनाती सिंध्या को टक्कर देंगे राव यादवेंद्र अपनी दो सूचियों में मध्यप्रदेश के 22 लोगसभा प्रतियाशी घोशित करने के बाद कॉंग्रेस ने MP की तीसरी सूचि जारी करती है इस सूचि में प्रदेश की VIP सीटें भी शामिल है तीसरी सूचि में कॉंग्रेस ने गुना सीट से जोतरादित सिंध्या के सामने राव यादवेंद्र सिंग को चुनावी मैदान में उता रहा है इसके अलावा विदीशा से पूर्व मुख्य मंत्री शिवरात सिंग चौहान के सामने प्रताप भानु शर्मा को टिकेट दिया गया है वहीं दमो में राहुल लोधी का सामना तरवर सिंग लोधी करने जा रही है मध्यप्रदीश के कॉंग्रिस ने 25 प्रत्याशी अब घोशित कर दिये हैं हाला के अभी मुरैना, ग्वालियर और खंडवा सीटों पर पार्टी अभी भी विचार मंधन कर रही है मध्यप्रदेश में कॉंग्रिस के तीसरी लिस्ट के उम्मिद्वार प्रताप भानू शर्मा विदीशा विदीशा में शवरा सिंग चौहान का मुकाबला करेंगे प्रताप भानू शर्मा 2018 और 1984 में विदीशा सीट से सांसद रह चुके हैं प्रताब भानु के अलावा केसी कॉंग्रिसी को जीत नसीम नहीं हुई है राव योगेंदर सिंग को प्रताब से पहले ही राव यादवेंदर सिंग ने भाई अजय यादव और माई सहब यादव के साथ बीजपी छोड़कर कॉंग्रिस का दामन थामा था एक महीने पहले उनकी माई बाई सहब यादव और भाई अजय यादव फिर से बीजपी में लोट गए यादवेंदर सिंग कोंग्रिस में ही बने रहे दर्वर सिंग लोधी दमो दमो की मुकाबला लोधी बनाम लोधी राहुल लोधी के सामने तरवट लोधी सागर के लोधी समाज के अध्यक्ष भी रहे हैं जाकिकत समी करण के कारण मिला टिकेट, दमो लोदी, बहुल मानी जाती है 2023 में सागर जिले की बंडा सीच से विधान सभा चुनाव में मिली करारी हार कॉंग्रिस की तीसी सूची में घोशित इन लोग सभा सीचों पर 2019 के चुनाव में बीजबी का कब्जा था गुना से बीजबी प्रत्याशी केपी सिंग यादव ने जोतरादित सिंध्या को हराया था जिसके बाद 2020 में सिंध्या ने बीजबी का दामन थाम लिया था विधेशा से बीजबी के रमकांत भार्गम ने शैलेंदर पटेल को करारी शिकस्त दी थी वहीं दमों से बीजबी के प्रहलाद सिंग पटेल ने प्रताप सिंग लोधी को हराया था इसलिए अब कॉंग्रेस ने इन तीनों सीटों पर पाठी के प्रत्याशी बदल दिये गए है बही अलागला कारणों के चलते बीजबी ने भी इन तीनों ही सीटों पर अपने प्रत्याशी बदल दिये हैं ऐसे में इन तीनों ही सीटों पर नए प्रत्याशी मैदान में हैं बीजबी जहां कॉंग्रेस की सूची पर तंज कस रही है वहीं कॉंग्रेस उम्मीदवारों की जीत का दावा कर रही है कि जो हमारे हाई कमांड ने तीन नाम कल गोशित किये हैं उस पर हो कह रही है कि यहां वहां से लाए हुए है क्या पाकिस्तान और बंगलादेस की निवासी हैंगी बीजबी और कॉंग्रेस दोनों ही चुनावी तयारियों में जुट गई है हाला कि बीजबी के सामने कॉंग्रेस की स्ट्राटेजी की चाल कुछ धीमी दिखाई दे रही है बहीं कॉंग्रेस इस देरी को अपना रणनीती का हिस्सा बता रही है लेकिन गोर करने वाली बाती है कि बीजबी बहुत पहले ही सभी 29 सीटों पर अपने प्रत्याशियों का एलान कर चुकी है और अब आकरमक प्रचार में जुटी हुई है ऐसे में कॉंग्रेस को ये भी सोचना होगा कि कहीं ये देर उस पर ही भारी ना पड़ जाए कुमार संदीब स्वाराज एक्स्प्रस भोपार और चलिसी खबर पर जादा जानकारी के साथ हमारे संबादाता दुर्गेश कुपता सीधे जुड़ गे हैं दुर्गेश का रुख कर लेते हैं दुर्गेश कॉंग्रेस ने तीस से सुची भी जारी कर दी है अर प्रतियाशक के नाम का इलान हो गया है अधिवात कर एक गुना विदिशा और ये तीनों जो है तीनों जहां पर जो कॉंग्रेस है प्रतियाशक के नाम खोशित कर दीए हैं किससर से देखते हैं से बिल्कुल कविता इस पस्तोर से अगर देखा जाया जिस तरीके से कॉंग्रेस पार्टी काफी मन्थन के बाद में लोग सबाप रित्यासी उतार रही है जिस तरीके से हमने देखा कि जो पिछले पहली सुची जो कॉंग्रेस की निकल कर सामने आई थी उसमें काफी मन्थन हुआ मन्थन होने के बाद में जो सीईसी की बैटक कोई सीईसी की बैटक कई दो से तीन बार सीईसी की बैटक के बाद में उन प्रित्यासियों के नाम पर महर लगी और जब मुहर लगने के बाद में उन प्रत्यासियों के नाम का एलान किया गया तो काफी चौका देने वाले नाम थे और साथ ही कॉंग्रेस पार्टी कही न कहीं ज़स तरीके से गहन, मन्थान और चिंतन करके प्रत्यासियों को लोगसभा प्रत्यासी बना रही है उसे कहीं न कहीं कॉंग्रेस पार्टी को काफी उम्मीदों के साथ में प्रत्यासियों को मैदान में उतारा जा रहा है उन सब में अगर बात की जाये तो सबसे ज़्यादा चर्चा का विशय और सबसे ज़्यादा जो हाई प्रोफाइल सीटे हैं उन में से गोना और विशय चिंदवाला यह सीटे सबसे ज़्यादा हाई प्रोफाइल सीटे हैं गोना और विशय को लेकर सस्पेंज बरकरार था उसको लेकर बीते हुए दिन हमने देखा कि कॉंग्रेस पार्टी न अपने प्रत्यासियों की गोशना की और भारती जनता पार्टी के खिलाप में जब वे चुनाव लड़े थे तो भारती जनता पार्टी की तरफ से केपी यादो प्रत्यासी बनाए गए थे जब लोकसवा चुनाओ हो गए लोकसवा चुनाओ के बाद में जोतरा जित्सिंदिया ने भारती जन्ता पार्टी का दाम पर्तियासी बनाया, वहीं पर कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से एक सबसे एहम और सबसे बड़ी चुनोती थी वहां पर जोतरदित सिंधिया के खिलाप में एक ऐसा प्रतियासी ख़डा करना, जो कि जोतरदित सिंधिया को एक अच्छी फाइट दे सके और अच्छा मुकाबल जिसको लेकर राव याद्वेंदर सिंग को गोना से प्रत्यासी बनाया गया राव याद्वेंदर सिंग के परिवारिक इतिहास की बात की जाए तो परिवार में जो राव याद्वेंदर सिंग के जो पिता जी थे वह भी जोतरत सिंदिया परिवार के से इसके पहले भी उनक नामें देखने को मद्दप्रश की जन्ता को गें चका है। कि वह किसको केंड़िश्य को किसको करते हैं, किसको प्रथाशी बनाते हैं। लेकिन अभी भी देर आए को दूस्त नहीं आए। ये वह कॉंग्रीस पारिटी है। इसको पूरे मत्यप्रदेश की बात करें। साथ में चस्तिकर राइस्तामीं जुड़नें। यहां इनका कोई अलाइंस, कोई गर्जोड किसी के साथ नहीं है यहां जो भी कुछ करना हों कॉंग्रस पाल्टी दो करना है तो ऐसी परिस्थिती में भी है आप की पहांच अभी भी तीन प्रत्याशी कोशित करने की बॉले मुरेना खनवा की दुविदा हो आप तैनी कर पा रहे हो कि कौन सा कॉंग्रस पत्याशी के अंड़ेट के तौर पर महां मैदान में आएगा कॉंग्रस तरकर मैदान में आएगा तो धर्शाथ है कि अभी भी यह गुडबाजी से रफ्टो तरस्त है लेता, निती, नियत ये सब शंकट इनके साथ नेरंतर बने हुए जी ये तच्छावला लिटर्शिप क्राइस है ये जितेन पढ़वारी का फेलियर है जो बातें बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन अभी तक चैनी कर पा कि केंड़ेट कौन होगा कंढ़ना जी पहली कर पा क्विछाशी कोई निती है तो इन सब जगनों को रिकार्ड मसों से कुनाऊ जीते हैं जाय गुना का विश्य का विश्य हो मतलब की आपे कहना चाह रहे हैं कि मजबूरी में जो कॉंगुस со क्रतार्षी है उपाजबुक्त कंग्रेस के मजबूर ठीक है फिरोज जी से जबाब ले लेते हैं फिरोज जी देर आया लेकिन दुरूस नहीं आये और पंकर जी कह रहे हैं कि जो BJP के प्रत्याशी है वो मजबूत प्रत्याशी है और जो कॉंगर्स प्रत्याशी है वो मजबूत प्रत्याशी है कि उनकी चुनाव नहीं लगना चाहरे हैं मजबूरी में उन्हें चुनाव लगना पड़ रहा है कि जहां तक देर होने की बात है तो पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी को उसमें अपने अटिकेट वित्रान करना है सीची की बठटे हैं रेगूलर रोज हो रही है हमारे हैं कल तेलंगाना की वही साथ में मद्ध्य परदेश की भी हमने तीन फीटे क्लियर कर दी तो लगातार अब भारती जन्ता पार्टी तो अरुनाचल से मेगाला यसे और नागालेंड से तो पलायन कर चुकी हाँ जोड़ी उन्होंने कि अब हम अपना केंडिडेट नहीं होता रहेंगे ठीक है और इनके जादा तर एलाइंस सब बढ़ चुके हैं महराष्ट में इनकी अभी तक सूची नहीं आई है उत्तर प्रदेश में सूची नहीं आई है बेहार में अभी सूची जो है प्रया प्रत्याशित है तो ये तो राष्टी चुनाओ है राष्टी चुनाओ में हर कोई राज जल्दी क्लियर हो जाता है कोई राज जरादेर स क्लियर होता है तो यह ऐसा चलता रहता है इसमें कोई बड़ी दिक्कत नहीं है लेकिन दिक्कत यह है कि अब भारती जन्ता पार्टी में महराज इतने पावर्फुल है कि वह हारे हुए जो पैंडिडेटे वो गुना से लग रहा हैं और जो जीते हुए केती आदा हुए वह हैं तो आप देखिए भारती जन्ता पार्टी की स्थिती की कि वह किस तरीके से अपने नेताओं के महों पाश में फंग गई है कि वह अब जिसने ना गुना का जो वनवास तीस चानीज साल बाद गुना का वनवास जिस आदमी ने खतम किया था उसको इन्हों ने भार बढ जो कि केंडरी मंत्री भी है राजसावा सांसद भी है और मजबूर क्यों है हमारा केंडिडेट बताइए तहां कांडिडेट हमारा कमजोर है का हम लोगों ने ऐसा टिकेट दिया है जिससे यह लगेगी यह जो एक्टी है करताब बानु शर्मा दो बार एंपी रह चुके है पंकर जीह कहें है कि जौ प्रत्याश्री हैं चुनाव नहीं लड़ाना चाहरे है लेकिन उनको चुनाव बढहा है बस्बूली में अलगे अगर हम हम फुष्पाः तीन चार फीटे हम सhedจะ देर होई है तो इसलिए हुए है कि हमारे पास तीन-चार-चार कंडिडेट हैं में तो यह हमारे लिए बाव मुश्किल का काम तक इसको काय करें और किसी ने यह कहा कि कि हमको चुनाव नहीं लगाना है कोन हमारा सिंबल फेक के गया बता दीजिए इनकी तो बभुद्रागी शांसद ने वापस कर दिया टिकेट थाकोर जो था वो पौरबंदर उसमें का कासमा जो थे उन्होंने बीजेपी छोड़ी ओ कॉंग्रेस के टिकेट ले लिया वेरिया नाम है जो बाते हो रही है वाते है अलागे है पंकर जी कैंडिडेट्स जादा थे इसले देरी हुई देखें कविता जी कॉंग्रेस अपने पक्ष में कुछ भी तर्व थे उनका अधिकार है पर दिग्वे सिंग ने इस पर तोर पर कहा है शायद हमारे मुच्टने उनका बयान नहीं सुनाओगा कि मैं तो चुनाओ नहीं लड़ना चाहता था मुझे महों जान को लड़ना चाहता था पर पार्टी ने मुझे लड़ना दिया तो लगण हुँ कमना जी पहले कै चुकते में चुनाओ नहीं लड़ना अजय सिंह राल गया मना जो के में चुनाओ नहीं लड़़नों गा तो इनको मजबूत तस्याशी नहीं कते हैं, इनको अब जो बिला वो मजबूरी में हैं, रसाब बानु जी के प्रजी पुरे अलर के साथ, ये बड़े पुराने अगटी हैं, पर पिखले चुनाओं में जब वहारे उसके बाद से देखी क्या वुमिका है, उनको कॉंग्रेस के विधानतावा के लाइटी हैं, तो मेरा इसना से आग रहे हैं कि इनको स्या करना है कि इसको सिक्रित बेहन ना जें, पर जनता और जनार्दन और देश, नरेंद मोदी जी जारंटी के साथ है, अब की बार फिर मोदी सरकार वाज़ापाः चार्तों के पारेस तेयारी हमारे सारा प्रचार वोशित होगा है, यहां कॉंगर्स पार्टी कहां नी कर पारेगी कि क्या करना को जिलाज़ाज बना रही है, तो यह ढूंड रहा है और यह ठीक का फिरोज ने, फिरोजी क्यूंकि चुनाओ काफी नस्दीक है और जो बीजेपिर प्रत्यार्शी है वो तो प्रचार प्रसाद में भी जुड़ गए हैं, तो अभी तक आपके कैनिडेट सी तैनी हो पाए हैं, तो कैसे प्रचार करेंगे? अभी भी जो है, हमारे कैंडिडेटों को पूरा एक महिने का समय मिल रहा है और जो लोग जमीन पर रहते हैं, कॉंग्रेस ने इस्टेबलिश जो लीडर हैं पाल्टी के उन लोगों को टिकेट दिया है बाकाइदा जाती गद समीकराओं को बना के टिकेट दिया है लेकिन पंकाजी भी तो बुन रहे है लेकिन भी तो बोल रहे है कि वोडेटों लगए चोनाव नेलासारा प्रथा ए म।्याम्रेटों के वाएथा. यह कुण लडे क्हल Sk supporterाइख दिक्त बिजेपिकों ने यह कौनल제 कौनली लडे लेकिन पंका जी कह रहे कि उन लोगों ने कहां कि हम नीकाल कि अ Ε Mir एक तो पहले मैं थोड़ा सब्सक्राइब हमारे मिर्टर की जानका दूस करूंगा भी हमारे मिर्टर का के अरुनाचल प्रदेश से बीजेपी प्लाइन का चुकी है भाहियार फिरोज भाई अरुनाचल प्रदेश में उक्षुनाओं है छे स्वीटों के और छे की छे अरे फिरोज भाईया परिशान मतो तूनाचल अरुसर में बुलाथा कि मैने जिन नेताओं को लेग किया उन नेताओं के बयान सामने है कुमंग सिंगा ने क्या नहीं का कि उसके पड़वारी जी तिगवेजी ललेंगे और ये ललेंगे सब में शुआ लड़ूगा नहीं इदेन बड़वारी चुनाओ लड़ लड़ने है लुक्सवागे के बताते सिरूद को प्रवखता है जटाओं के इनके अधिवेज साह से जोआ लड़ने का कि नहीं है और सवाज जी तरहा है कि इनके पास ना परत्याशी है ना परत्याशा दोनों नहीं है अब लग ये आ कि मोदी सरकार के विकास काडियों की लंडी सूची है अगले 15 साल के भारत का विजन हमारे पास है ये प्रस्ताचारा है सरकार है यहां तो कि यह है कि राहूल गांदी जी बोल रहा है कि ठीके के पशिचे नहीं है खाते सीज करती है वो भी जूड वोलते है और जितन म्ह उस्तार के लिए दो किसे नामनकान्देली की क्या है यह भारती जनता पार्टी की क्या इसति यह अच्छा जी दो क्यों राट जी बात करें गुना और वीदीशा की, जो कॉंग से दो प्रतियाशों है, किस तरह से देखें उसे? देखिए, पश्ट बात यह है, इप दोनों प्रश्टे आश्यों पर हॉट सीट है, पर छिनवाला भी हॉट सीट है, बिल्कुल, वह भी नकुल नाजी चुनाओ ला रहा है, तो ऐसा नहीं है कि एना, इन सीटों पर कॉंग्रेस की, आप देखिए, राओ योजे, यादविन सिंगी है, यादवें लियाता हुए, वो भी कंदार केंडिकेट है हमारे, परताफ बानु शर्वाजी जो है, वो दो बार के सांसत रहे है, वो भी कंदोर कंडिकेट में है, तो बताइए ने, कौंसी सीट पर कॉंग्रेस कंदोर है, और मजबूर दिख रही है, तो हम लही पर्जी पर紧िण छी चarm आपक के प्रचार दी फिरूँ जी लेकिन आपके पार्टी में ले जा रहे हैंन। पकडड़ के दोड़नें ले जानीये बीजेपी कयाईळी औगको पताई जो सुरेष पचोरी जी, विशाल पते Chen Dü Undeal और संजे शुकला इनको 147 करोड का एडी ने नोटिस दिया है हमारे 122 नेताओं को इंकम टेक्स का नोटिस दिया और आज से 15 साल पहले कभी हवाई आत्रा की जी तो पूसरा है कि बता हो यह हवाई आत्रा का टिकेट कहा से आया कर दो सिर्वाल किया है को अधिने अलतोर्ल पांड भॉंत में किसी बाच़ा पागे कार इताओं को भोड़ों PayPal कि भूसराओं नहीं कुझा जी यह इनका चूना किसी भाढके कार कार्थकंब्स को बुड़ाओं कि मैं शुराओं नहीं लटूंगा कर्णार इस पर्ष्ट है कि अच्छा किसी फीट पर लड़ रहा है वर ड़गाई आप देखिए इसका नाम है आपके बारती कांगरिस्ट कमेटी इसके बिल्कुल पंकर जी बिल्कुल समय का भाव है इसलिए इहीं पर क्लोज करना होगा पंकर जी आपके बहुत धनेवाद च ग्रॉज कि अल्कुल पंकर शीज आपके बढू़ को बनापके बिल्कुल समय को राव है ये आपके बहुत जापके बिल्कुल प्यास वद आपके पर जापके लैपके